इसका मीन है कैसे हम फिट रहें, कैसे फिट रहे सकते हैं, ऐसा क्या खाएं, इट करें कि हम फिट रहें इस चैप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे इटिंग वैल, हमें क्या खाना चाहिए, कीपिंग यॉर सेल्फ क्लीन और हमें अपने आपको क्लीन रखना चाहिए, कीपिंग यॉर हॉम क्लीन और क्या करना चाहिए, हमारे हॉम को क्लीन रखना चाहिए, एक्सिसाइज करनी चाहिए, प्लेइंग खेलना चाहिए, रैस्ट क अफपण ये कुछ, चिल्रन की कमप्लेंcm होती है क्यूंख इस्टमादैंग है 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 टूट एच है कंफ और कॉल है इस्टमाद़ पेट में दर्द रहता है सिर्धर रहता है दातो की अतीत की problems रहती है, कफ रहती है और कॉल सर्दी रहती है Also some children get tried very soon Why does this happen? Let's us find out Staying fit means staying healthy Staying fit का मीन क्या होता है? Healthy रहना, स्वस्त रहना If we fall ill, we cannot play and have fun So we must keep ourselves fit यदि आप बिमार हो, तो playing नहीं कर पाओगे खेल नहीं पाओगे and have fun और enjoy नहीं कर पाओगे यदि आप बिमार हो गए, तो playing नहीं कर पाओगे और fun, खुश नहीं रह पाओगे, enjoy नहीं कर पाओगे So we must ourselves fit इसके लिए क्या करना चाहिए हमें? खुद को fit रखना चाहिए Eating well, maintaining, hygienic, regular exercise और हमें खाना proper खाना चाहिए Maintaining, hygienic, regular exercise और हमें क्या करना चाहिए? Regular, continue exercise करनी चाहिए Playing, outdoor, stacking, proper rest और हमें बाहर घर के बाहर playing करना चाहिए Outdoor का means है, घर के बाहर जो भी playing होते हैं खेल खेलते हैं वो हमें खेलना चाहिए टैकिंग, proper rest और हमें क्या करना चाहिए? Proper rest करना चाहिए, सोना चाहिए Well, keeps our body fit and healthy इसे क्या होता है? हमारी body fit रहती है, हम स्वस्त रहते हैं Healthy रहते हैं प्रप्टों टोभर करना चाहिए